नमस्कार दोस्तों, polytechnic StudyCenter में आपका फिर से एक बार स्वागत है। तो आज हम यहाँ पर दोबारा आ चुके हैं आपके सामने 2022 का जो एग्ज़ामिनेशन होने वाला है polytechnic के लिए, उसके लिए वीडियो सीरीज़ लेकर। मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो सीरीज़ को प्यार दें और इसको लाइक लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताएं, जिससे हम इस आने वाली वीडियो में ये काफ़ी महीनों तक चलने वाली है जब तक एग्ज़ाम नहीं आ जाता है आपका। तो आप प्लीज़ इसको प्यार दीजिएगा और इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहुंचाने की कोशिश करिए करिएगा जो polytechnic में इंटरेस्ट है। तो हम इसमें पहले मैथ के टॉपिक के बारे में देख लेते हैं, क्योंकि कई सारे लोगों की परेशानी होती है, सर आप फिज़िक्स पढ़ा देते हो, केमिस्ट्री पढ़ा देते हो, लेकिन वैसे भी मैं तो इसमें पूरा ही कवर करने वाला हूँ 2022 के लिए। तो इसमें हम यहाँ पर मैथ से स्टार्ट करने वाले हैं। तो यहाँ पर देख लेते हैं नंबर सिस्टम क्या होता है उसके बारे में। तो बेसिकली नंबर सिस्टम एक ऐसा टॉपिक है जिसमें हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप के नंबर्स के बारे में पढ़ेंगे। यानी कि जैसे हम नंबर को देखते हैं तो हमारे मन में आ जाता है हमेशा 1 2 3 4, लेकिन इनकी ग्रुपिंग जो करी गई है यानी कि एक सेट्स टाइप का बना दिया गया है, सबको ग्रुप को एक अन, अपना इंडिविजुअल एक नाम दे दिया गया है उनके कुछ गुणों के हिसाब से। तो उस गुणों को हम पढ़ेंगे और वो क्या-क्या चीज़ें हैं जिससे एक नंबर की आइडेंटिटी चेंज हो जाती है, उन सबको पढ़ेंगे। तो पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है। पहली लाइन में आप देखेंगे तो आपको देखेगा a number system is in in algebra is a set of a number and different number system solve different type of algebraic problem. Number system included real number, natural number, whole number, integer, rational number, irrational number, even number and odd numbers. तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के नंबर्स की, जो कि हैं whole numbers, integer, rational number, irrational number, even number and odd numbers. इसमें हम एक एक करके आगे आके पढ़ेंगे। पहले हम देख लेते हैं चैप्टर एट ए ग्लांस में क्या क्या चीज़ें हैं इस, इस पूरे उसमें। तो हम यहाँ पर देखेंगे तो हमको पता चलेगा कि यहाँ पर है natural numbers, whole number, integer, rational number, irrational number, real number, odd number, even number, prime number, composite, additive inverse, multiplicative inverse और टर्मिनेटिंग डेसिमल। तो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं नेचुरल नंबर से, क्योंकि नॉर्मली यहीं से स्टार्टिंग करी जाती है और बुक में भी ऐसे ही क्रमागत दिया गया है, तो उसी के अकॉर्डिंग हम पढ़ेंगे यहाँ पर। तो जब हम देखेंगे तो हम जानेंगे कि अगर मैं आपको बता दूं जो लिखा है तो पहले वो पढ़ लेते हैं। A natural number is set of numbers onwards towards 1 2 3 4 5 6 dot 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 infinite. तो मतलब ज़ीरो को छोड़ के जितने भी हमारे पूरे पूरे नंबर हैं, मतलब पूरे पूरे यानी कि जिसमें पॉइंट नहीं है ना कुछ है, बस 1 2 3 4 5 जो हमारी गिनती है वो इनफाइनाइट तक जा रही है। इस पूरी सीरीज़ को हम इस पूरी सीरीज़ को हम नेचुरल नंबर सीरीज़ बोलते हैं या नेचुरल नंबर्स बोलते हैं। और यहाँ पर एक और चीज़ दिखाई जाती है, there is no greatest natural number. यहाँ पर कोई ग्रेटेस्ट नेचुरल नंबर नहीं होता है क्योंकि ये इनफाइनाइट जाती है और आपको पता है इनफाइनाइट डिफाइंड नहीं है, तो इसीलिए one is the smallest natural number. ये हमको पता है कि सबसे स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर वन है। और हमको ये भी पता है कि यहाँ पर इवन नेचुरल नंबर टू है, ये भी हमको पता होना चाहिए। Given a natural number is always exist in a greater exist a greater number than the natural number. A given natural number there always exist a greater natural number to the number. Basically ये कहने का मतलब ये है कि जब भी आपको कोई भी एक नेचुरल नंबर दिया जाएगा तो वो निश्चित होगा कि उससे बड़ा भी कोई एक नंबर एग्जिस्ट करता होगा नेचुरल नंबर्स में। जैसे कि मैं आपसे कहूँ सबसे बड़ा, मान लीजिए ये सीरीज़ सौ पर एंड हो जाती तो मैं आ, आ, लेकिन यहाँ पर नहीं हो रही है। और बात ये है कि जो भी एक आप हाईएस्ट टू हाईएस्ट कोई नंबर उठा लीजिए वो उसका हाईएस्ट नहीं होगा, उसके ऊपर भी एक ना एक नंबर होगा। उसके बाद बात आती है होल नंबर्स की। होल नंबर्स में क्या है बेसिकली, बस एक छोटी सी बात है, मैं पढ़ूँगा आगे जो लिखा है उसमें, बस zero plus natural number, natural number को एन से ही डिनोट करते हैं तो मैं नहीं लिख रहा हूँ यहाँ पर, बस ज़ीरो ऐड कर देते हैं उसमें, बाकी सब सेम रहता है। तो यहाँ पर लिखा गया है कि the number zero together with the counting numbers और नेचुरल नंबर्स, और यहाँ पर zero one two three four five six dot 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 infinite तक। These numbers are called whole numbers. It may be noted that each natural number is a whole number. ये आप नोट ही कर रहे हैं, मैंने आपको बता ही दिया है कि ज़ीरो प्लस नेचुरल नंबर हमारा होल नंबर होता है। There is no greatest whole number, यहाँ पर कोई भी ग्रेटेस्ट होल नंबर नहीं होता। जैसे कि यहाँ पर नेचुरल नंबर की बात हुई थी, वहाँ भी कोई ग्रेटेस्ट नंबर नहीं होता है, और यहाँ पे स्मॉलेस्ट की बात आ रही है तो वो ज़ीरो होगा। और यहाँ पर एक और बात करी जाए, zero is the whole number and not a natural number. Zero एक होल नंबर है लेकिन नेचुरल नंबर नहीं है, क्योंकि ये तो अंडरस्टूड सी बात है ना, क्योंकि ज़ीरो को हम एक होल नंबर की तरह काउंट करते हैं, लेकिन नेचुरल नंबर हमेशा वन से ही स्टार्ट होता है। ये उसके लिए एक अपना क्राइटेरिया है। तो आगे यहाँ पर हमने पढ़ लिया है, यहाँ पे टिप्स एंड ट्रिक्स कुछ लिखा हुआ है, इसको पढ़ लेते हैं। वैसे ये भी कभी कभी काम आ जाती हैं चीज़ें। The largest natural number and the largest whole number are intermediable. A largest natural number and largest whole number are intermediatable. ठीक है, the successor of whole number is one more than the whole number. यानी कि जैसे कि मैंने बताया आपको कि अगर मैं कहूँ चौथे डिजिट का जो नंबर है वो होल नंबर में तीसरा होगा और नेचुरल नंबर में वो चार होगा, है ना। तो यही बात समझाने की कोशिश करी जा रही है क्योंकि वहाँ ज़ीरो स्टार्ट हो रहा है, यहाँ वन से। और यहाँ पर अगला पॉइंट दिया गया है the predecessor of whole number is less than one. सीधी सी बात है, जब वहाँ पर ज़ीरो से स्टार्ट करी जा रही है और आप नेचुरल नंबर में जाएंगे तो एक कम हो जाएगा क्योंकि ज़ीरो हटा दिया है वहाँ पर। और अगर यहाँ पर बात करी जाए whole numbers can be matched as points on the number ray. Whole number can be matched as a point on the number ray. अगर आप नंबर रे पे इसे पॉइंट करने की कोशिश करेंगे तो वो एक रे की तरह मैच होगी। और यहाँ पर देखी जाए बात है तो यहाँ पर लिखा हुआ है इंटीजर्स की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर, ठीक है। तो इंटीजर्स मैं देख लेता हूँ, वीडियो ज़्यादा लंबा तो नहीं हो रहा है, लेकिन आप चलिए आप थोड़ा सा लंबा होगा अभी वीडियो, लेकिन आपको अच्छी अच्छी चीज़ें समझ में आएंगी तो आपको ज़्यादा टाइम आपको नहीं लगेगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर और क्या बातें हैं इंटीजर्स के बारे में जान लेते हैं। मैं इंटीजर्स की बात कर रहा था तो इंटीजर्स हैगा the set of numbers. Basically मैं आपसे आसान भाषा में कहूँ तो minus infinite to plus infinite, to plus infinite, और यहाँ पे मैं लिख दूंगा इंक्लूडिंग ज़ीरो। और एक और चीज़ कि यहाँ पर जितने भी हैं चीज़ें हैं वो सारे होल नंबर्स में लिए जाते हैं, तो आप इसको भी याद रख लेना। होल नंबर से मतलब पूरे पूरे नंबर लिए जाते हैं। और यहाँ पर एक चीज़ और है कि integers except zero are either positive और नेगेटिव। यहाँ पर इंटीजर्स है वो एक्सेप्ट ज़ीरो यानी ज़ीरो हटाने के बाद या तो पॉजिटिव होगा या तो नेगेटिव होगा, अ पॉजिटिव नॉर अ नेगेटिव। यहाँ पर ये बात समझ में आ गई होगी आपको। देयर इज़ नो लार्जेस्ट और नो स्मॉलेस्ट इंटीजर। यहाँ पर कोई लार्जेस्ट इंटीजर नहीं होता, यहाँ पर कोई स्मॉलेस्ट इंटीजर नहीं होता। ये बात तो आपको अभी तक समझ में आ ही गई होगी क्योंकि यहाँ पर सीरीज़ की बात चलती है तो सीरीज़ आगे बढ़ती जाती है, वो कहीं ख़त्म नहीं होती, इनफाइनाइट तक होती है, तो इनफाइनाइट तो कैसे बता दोगे। और अगर यहाँ पे अगर तुम बात कर लो यहाँ पे शुरू कहाँ से हो रही है, तो ये शुरू माइनस इनफाइनाइट से हो रही है। माइनस इनफाइनाइट भी नहीं बता सकते क्योंकि है तो वो इनफाइनाइट ही ना। तो यहाँ पर और क्या बातें चल रही हैं उनको जान लेते हैं कि देयर इज़ नो लार्जेस्ट, ये पढ़ लिया था हमने। Every integer has a successor as well as predecessor, यानी कि सिंपल सी बात है, देखो जब भी कोई एक नंबर आएगा तो तीन के बाद चार आएगा, चार के पहले दो आएगा, और यहाँ पर सारे ही सारे इंटीजर्स हैं। तो ये बात समझाने की कोशिश करी जा रही है। यानी जैसे कि मैं आपसे कहूँ कि जी ये हर चीज़ में काम आता है, बस यहाँ पर ये रहता है कि हम किसके बारे में नहीं ले सकते। जैसे कि मैं आपसे कहूँ होल नंबर में ज़ीरो का प्रीडिसेसर नहीं है, यहाँ पर सक्सेसर उसका वन है। होल नंबर्स में जो सीरीज़ बनेगी वो zero one two three four dot dot बनेगी। लेकिन मैं अगर बात करूँ सक्सेसर एंड प्रीडिसेसर की, तो वन का सक्सेसर टू हो गया, लेकिन उसका प्रीडिसेसर ज़ीरो है। लेकिन अगर मैं ज़ीरो की बात करूँ तो उसका सक्सेसर वन है, लेकिन उसका प्रीडिसेसर कुछ नहीं है, मतलब कोई नंबर ही नहीं है वहाँ पर। तो ऐसी चीज़ समझाने की कोशिश करी जा रही है आपको, ठीक है। इसके बाद क्या आ रही है यहाँ पर बात निकल के, इसके बाद बात आ रही है to add integers with sign and their absolute value. पहले ये पढ़ लेते हैं, हम बोलना भूल गए यहाँ पर कि the absolute value of an integer is its numerical value regardless of sign. यहाँ पर जो वैल्यू होती है वो एब्सोल्यूट नंबर की होती है, यानी कि न्यूमेरिक वैल्यू की वैल्यू होती है रिगार्डलेस ऑफ साइन। क्योंकि देखो यहाँ पर प्लस भी है और माइनस भी है, तो इसलिए उसको नंबर को ही मायने रखा जाता है, उसके साइन को नहीं। ये बात चल रही है यहाँ पर। इसके बाद मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ जिससे आपको थोड़ा सा और ढंग से दिखाई दे चीज़ें, इतना भी नहीं पिक्सल फट जाए। चलिए यहाँ पर बात हो रही है to add with to add integer with like sign and their absolute value to give the common sign and sum to add the integer sign subtract smaller the absolute value is larger than. Basically बात ये हो रही है कि जब भी आप कोई एक नंबर लेते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने एक कोई नेगेटिव का नंबर लिया और मैंने नेगेटिव के नंबर में कोई पॉजिटिव जोड़ा, तो जाहिर सी बात है वो नंबर हमेशा बड़ा ही आएगा उससे। जैसे कि मैंने नाइन माइनस नाइन लिया और मैंने उसमें प्लस टू जोड़ दिया, सारे इंटीजर्स की बात चल रही है, तो यहाँ पर माइनस सेवन आएगा। लेकिन वो एक चीज़ देगा कि ये जो माइनस सेवन है ये बड़ा है as compare to minus nine, ये बात चल रही है यहाँ पर। और अगर ऐसा होगा कि nine minus two equals to seven करेंगे या कोई भी एक ऐसा नंबर लेंगे तो ये बड़ा है तो ये छोटा होगा, अगर ऐसा माइनस करा जा रहा है यहाँ पर, तो ये बात चल रही है यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद the product, the product of two integers of unlike is negative. यार ये तो बहुत बचपन से पढ़ते हुए आ रहे हैं। The product of two unlike integers negative, यानी कि अनलाइक साइंस, यानी कि एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है तो हमारा नेगेटिव आएगा, एक नेगेटिव है और एक पॉजिटिव है तो भी नेगेटिव आएगा। अगर दोनों नेगेटिव हैं तो ये तो जाहिर सी बात है प्लस आएगा, और दोनों पॉजिटिव हैं तो भी प्लस आएगा। अब और क्या बातें हो रही हैं यहाँ पर उसके बारे में जान लेते हैं।
यहाँ पर लिखा हुआ है कि the quotient of two positive and two negative integers are always positive, ये भी मैंने आपको बता दिया। इसके बाद the quotient of two positive, ये भी मैंने आपको बता दिया। इसके बाद for an integer a a minus a are additive of each other. यहाँ पर एडिटिव की बात करी जा रही है तो उसको जान लेते हैं क्या होता है एडिटिव। जैसे कि अगर यहाँ पर कुछ ऐसे करके लिखा हुआ है, जैसे यहाँ पर भी बोला गया है ए और बी दो इंटीजर्स हैं, तो हमेशा a minus b equals to a plus a minus b होगा। तो ये एडिटिव इंटीजर्स की बात ऐसे लिखी जाती है यहाँ पर। इसके बाद इसके बाद यहाँ पर बोला गया है difference between natural numbers and whole numbers. Natural number और होल नंबर में डिफरेंस क्या होता है, मतलब तीनों में डिफरेंस देखा जाए तो नेचुरल नंबर, होल नंबर और इंटीजर्स। तो मैं इसको आसान भाषा में बताने की कोशिश करूँ। पहले देखो नेचुरल नंबर क्या होता है। Natural number one two three four dot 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 infinity. इसके बाद क्या आया, इसमें हमने क्या करा कि हमने इसमें थोड़ा दिमाग लगाया, हमने कहा यार ज़ीरो कन्वेंशन हो गया, रामानुजन सर ने कर लिया, तो कहाँ लगाएँ, तो हमने यहाँ लगा दिया, इसको बोल दिया होल नंबर की सीरीज। पहले थी नेचुरल नंबर, अब हो गई होल नंबर। फिर हमने कहा यार, हमने देखा कि माइनस साइन भी कुछ ना कुछ वैल्यू देता है उसकी नेगेटिव में, तो हमने यहाँ वहाँ क्या करा, हमने नंबर लाइन में रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ माइनस टू माइनस वन से माइनस टू और यहाँ पर हमने पीछे की साइड चलते गए और हमने माइनस इन्फिनिटी कर दिया, तो फिर हमारी minus infinity to plus infinity बन गई। तो ऐसे करके हमारा डिफरेंस का आप समझ सकते हैं। इसके बाद रेशनल नंबर की बात आती है तो रेशनल मतलब आप नाम से समझ सकते हैं, रेशनल क्या, रेशनल क्या चीज़ होती है जो कि दोनों, दोनों टाइप की होती है, मतलब दोनों तरफा सोचती है। जैसे रेशनल इंसान होता है तो वो हर दोनों पार्टी, जैसे कि मैं आपसे कहूँ कि मैं रैशनल हूँ तो मैं आपके बारे में, जैसे कि अगर मैं आपको कुछ बताने की कोशिश करूँगा तो मैं आपके बारे आपका पक्ष भी सोचूंगा और अपना पक्ष भी सोचूंगा, तो वो रैशनल वो होता है। तो वैसे इससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन रैशनल नंबर की चीज़ पता होनी चाहिए आपको क्या होता है कि रैशनल नंबर का मतलब होता है कि दो इंटीजर्स की बात चलती है यहाँ पर, जो कि पी बाई क्यू के फॉर्मेट्स में लिखे होते हैं, where P and Q are integers, ये तो बात मैंने आपको बताई थी। इसके बाद Q can't be zero, Q zero नहीं हो सकता। और एडिशन में क्या होता है कि अगर क्यू ज़ीरो हो जाएगा तो वो हमारा नॉट डिफाइंड हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर कुछ पॉइंट्स लिखे हैं, उनको भी जान लेते हैं हम। Every integer is a rational number and every fraction is a rational number. Every integer, her integer जो होता है वो एक रेशनल नंबर होता है और एवरी फ्रैक्शन भी रेशनल नंबर होता है। और ये बात क्या है उसको जान लेते हैं पहले कि एवरी इंटीजर यानी कि हर इंटीजर, मैं आपसे कहूँ कि वन, वन एक इंटीजर ही है, टू एक इंटीजर है, इसको हम क्या लिख सकते हैं वन अपॉन वन, टू को क्या लिख सकते हैं फोर अपॉन टू, ज़्यादा दिमाग लगाना है तो या तो टू अपॉन वन ठीक है, तो इन ये सारे क्या हैं, पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट्स में हैं। इसको भी पी, इसको क्यू पी मानेंगे, इसको क्यू मानेंगे, पी और क्यू दोनों ही आपस में बराबर हैं। तो ऐसे करके देखते हैं हम इनको, ठीक है। तो यहाँ पर और क्या बातें निकल के आ रही हैं और जान लेते हैं हम। Every negative rational number is less than zero, हर नेगेटिव नेशनल रेशनल नंबर, क्योंकि ज़ीरो बेसिकली नेगेटिव में अंधों में काना राजा है कुल मिलाकर। वैसे उसकी पॉजिटिव में कोई वैल्यू नहीं होती है, वैल्यू मतलब न्यूमेरिक वैल्यू के टर्म्स में उसकी ज़्यादा कुछ वैल्यू नहीं, सबसे छोटा वैल्यू होती है, वन से भी छोटी। और उसके बाद वो नेगेटिव में आता है। तो देखो नेगेटिव को ऐसे समझा करो तुम लोग, नेगेटिव यानी कि घाटा। तुम्हारे पास किसी ने एक रुपये, पहले एक रुपये है पॉजिटिव में, मतलब तुम्हारे पास एक रुपये है, और माइनस नेगेटिव यानी कि तुम एक रुपये घाटे में हो। तो ऐसे समझा करो तो ज़्यादा चीज़ें समझ में आएंगी तुमको। इसके बाद क्या बातें चल रही हैं यहाँ पर, if there are two rational numbers with a common denominator then one is larger numerator than the other, यानी कि, कि अगर दो रेशनल नंबर हैं विथ कॉमन डिनोमिनेटर, उनका डिनोमिनेटर कॉमन है, फॉर एग्जांपल टू और टू, इसके बाद तो यहाँ देखा जाएगा कि जो ऊपर वाला बड़ा होगा, जिसका न्यूमरेटर बड़ा होगा वो नंबर बड़ा होगा। ये बात चल रही है यहाँ पर। इसके बाद मैं आशा करता हूँ कि आपको इतना समझ में आया होगा। इसको हम थोड़ा रेशनल नंबर तक ही पढ़ने की कोशिश करेंगे, फिर देखते कहाँ तक जा रहा है। मैं आशा करता हूँ जिस चीज़ आपको समझ में आ गई होगी क्या है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट था। इसके बाद क्या आ जाता है उसको देख लेते हैं। इसके बाद आता है rational number, sorry irrational number. Irrational number में क्या, किस चीज़ की बात करी जाती है उसको देख लेते हैं। A number is a irrational number if and only if its decimal representation of non terminating and non repeating, if its decimal representation is non terminating and non repeating. Rational number is a irrational number taken together form to form the set of real number. यहाँ पर क्या बात चल रही है, नॉन रिपीटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग। जो ऐस-, ऐसे नंबर जो होते हैं ना जो नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिपीटिंग होते हैं, जैसे कि ट्वेंटी टू अपॉन सेवन पाई की वैल्यू, इन सब चीज़ों की जो बात चलती है तो हम उसको लेते हैं। कभी-कभी आपने देखा होगा कुछ ऐसी चीज़ें डिवाइड, डिवाइड में आ जाती हैं, जैसे कि मैं आपसे कहूँ कि one upon three, one upon three इसको डिवाइड करने बैठोगे, या sorry ten upon ten upon three इसको तुम डिवाइड करने बैठोगे तो thirty three point three point three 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 आगे बढ़ता हुआ चलाएगा, कभी ख़त्म नहीं होगा। तो इन सब चीज़ों की बातें होती हैं यहाँ पर। तो इसके बाद पॉइंट्स पढ़ लेते हैं यहाँ पर क्या क्या लिखा हुआ है, और टाइम भी देख लेते हैं थोड़ा। मैं आपको ज़्यादा नहीं, बस इरेशनल नंबर के कुछ पॉइंट्स बताऊंगा, उसके बाद मैं आपको फ्री कर दूंगा, आप क्लास छोड़कर जा सकते हैं, मैं क्लास ही बंद कर दूंगा इसके बाद। तो यहाँ पर क्या बातें चल रही हैं उनको देख लेते हैं।
यहाँ पर पहला पॉइंट है rational number and irrational number are taken as together in the form of set of real numbers. यानी कि बेसिकली एक रियल नंबर जैसी चीज़ होती है। देखो रियल नंबर जैसी एक दादाजी थे, बेसिकली परदादा थे, उनके दो पुत्र थे जो दादा बनेंगे, वो, वो है रेशनल और इरेशनल। इरेशनल तो बेसिकली बात ये है। और रेशनल को भी दो कैटेगरीज में, दो तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया गया है। तो कैटेगरीज क्या है? इंटीजर्स, होल नंबर और नेचुरल नंबर्स। और यहाँ पर बात चल के आती है कि if A and B are two real numbers, और अगर ए एंड बी दो रियल नंबर्स हैं तो आइदर ए, या तो ए बड़ा होगा या तो बी बड़ा होगा, या तो दोनों बराबर होंगे या तो उल्टा होगा उसका। This is also called the law of trigonometry, इसे ट्राइकोमेट्री कहते हैं। वैसे ये चीज़ ज़्यादा पूछी नहीं जाती, कभी नहीं आई एग्जामिनेशन में, लेकिन यहाँ पर लिखी हुई है तो आप थोड़ा सा देख सकते हैं उसको अपनी जनरल नॉलेज बढ़ाने के लिए। Negative of an irrational number is negative of a irrational number, negative of a irrational number is an irrational number. यानी कि नेगेटिव पॉजिटिव से डिवाइड फ़र्क नहीं पड़ता है कि वो वैल्यू क्या है चीज़ है। और यहाँ पर लिखा गया है कि the sum of irrational number with an irrational number is always an irrational number. जब भी कोई इरेशनल नंबर से उसमें इरेशनल नंबर, एक रेशनल में इरेशनल जोड़ा जाए तो वो हमेशा इरेशनल आता है। इसके बाद product of two non zero, ये आप पढ़ लीजिएगा, इतने ज़्यादा कुछ पूछे नहीं जाते हैं क्योंकि डिफरेंसेस इन्फ्रेंसेस क्या होते हैं सब चीज़ें एग्जामिनेशन में आती नहीं हैं ज़्यादा कुछ, तो मैं ज़्यादा सलाह नहीं दूँगा आपको पढ़ने की। और अगर आप ये चाहते हैं कि ये वीडियो सीरीज़ और आगे चल के बने और मैं आपके लिए नए नए वीडियोस लेके आता रहूँ, तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिएगा, च-, subscribe करिएगा और इस वीडियो को लाइक करिएगा, comment करके बताइएगा आपको क्या-क्या चीज़ें पहले देखने हैं, तो मैं उसके हिसाब से चलूँ कि अपने हिसाब से चलूँ, आपको और क्या देखना है polytechnic से रिलेटेड, आपको इलेक्ट्रॉनिक्स उसके सेमेस्टर वन सेमेस्टर टू के कुछ बारे में कुछ जानना है तो आप वो बता सकते हैं मेरे को। तो चलिए अब मिलते हैं पार्ट टू में। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा तो आप लाइक share subscribe करिए। चलिए।